तेईस जुलाई से खेलों का महाकुंभ टोक्यो में शुरू होने जा रहा है और भारत के कुल 124 खिलाड़ी टोक्यो में अपना दमखम दिखाएंगे। प्रदेश के भी 10 खिलाड़ी ओलंपिक में दिखाई देंगे। यूपी सरकार ओलंपिक गेम्स में भाग लेने वाले प्रत्येक खिलाड़ी को 10-10 लाख रुपए देगी। साथ ही राज्य सरकार एकल खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाले खिलाड़ियों को 6 करोड़ रुपए, रजत पाने वालों खिलाड़ियों को 4 करोड़ रुपए और कांस्य पदक लाने वाले खिलाड़ियों को 2 करोड़ रुपए देगी। वहीं टीम खेलों में स्वर्ण पदक जीतकर लाने वाले खिलाड़ी को 3 करोड़ रुपए, रजत लाने पर 2 करोड़ रुपए और कांस्य लाने पर 1 करोड़ रुपए देने का निर्णय लिया गया है। आपको बता दें कि मेरठ के 5, बुलंदशहर के 3, चंदौली और वाराणसी के एक एक खिलाड़ी ओलंपिक में नजर आएंगे। अवनीश हमारे सहयोगी जुड़ चुके हैं इस खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ। अवनीश, टोक्यो में इस बार उत्तर प्रदेश के खिलाड़ी भी अपना दम दिखाएंगे, तो इसको लेकर cm yogi adityanath ने भी हौसला अफजाई के लिए कई कार्यक्रम उनके लिए रखे थे और ऐसे में बड़ी घोषणा उन्होंने की है जीतने वालों के लिए।
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल, देखिए 23 जुलाई से टोक्यो में ओलंपिक गेम्स शुरू हो रहे हैं और इसमें उत्तर प्रदेश से 10 खिलाड़ी हिस्सा ले रहे हैं।
जी।
तो अलग-अलग क्षेत्र के ये दसों खिलाड़ी हैं जिनको मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शुभकामनाएं दी हैं और साफ तौर पर 10 लाख रुपए की आर्थिक मदद का भी ऐलान किया है। तो साफ तौर पर है कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की मंशा है कि tokyo Olympic गेम्स में उत्तर प्रदेश के कई खिलाड़ी गोल्ड मेडल लेकर आए, तमाम जो मेडल होते हैं वो लेकर आए। तो उसको लेकर उन्होंने शुभकामना दी है कि जो भी उत्तर प्रदेश की प्रतिभा है उसको एक मंच मिला है, ये 10 खिलाड़ियों को बड़ा मंच मिला है। ऐसे में कहीं ना कहीं उस मंच से वो उत्तर प्रदेश का नाम रोशन करेंगे। ऐसे में उनके लिए 10 लाख रुपए की राशि रखी है और उनको शुभकामनाएं दी हैं। अगर वो जीत के आते हैं तो उनका भव्य स्वागत भी किया जाएगा।
हम्म।
तो माना जा रहा है कि करीब मेरठ में 5 है, बुलंदशहर में 3, बाकी चंदौली वाराणसी से एक एक खिलाड़ी वहां पे पहुंचे हुए हैं। 3 खिलाड़ियों को उत्साहवर्धन के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ खुद आ गया हैं और उनके लिए शुभकामनाएं दी हैं।
हम्म।
और साफ तौर पे अगर वो ओलंपिक में अच्छा प्रदर्शन करते हैं तो उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से तमाम सौगातें उनको दी जाएंगी और उत्तर प्रदेश में उनका भव्य स्वागत भी किया जाएगा।
बिल्कुल अवनीश, और इस तरह की घोषणाएं कहीं ना कहीं प्रोत्साहित करती हैं युवाओं को कि वो भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लें, इन खिलाड़ियों की तरह वो भी प्रदेश का, देश का नाम रोशन करें।
जी बिल्कुल, देखिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ शुरू से ही कहते आ रहे हैं कि जो भी उत्तर प्रदेश की प्रतिभाएं हैं जो खेल के क्षेत्र में आगे बढ़ना चाहती हैं उनके लिए लगातार एक के बाद एक मंच तैयार किया जा रहा है और उसी का नतीजा रहा है कि कई जगहों पे उन्होंने स्टेडियम और इंडोर स्टेडियम का उद्घाटन किया है, उनका शिलान्यास किया है। तो तमाम जो खिलाड़ी हैं उनको मंच देने के लिए पूरी प्राथमिकता रही है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की थी। और अब चूंकि जापान टोक्यो में ओलंपिक गेम्स शुरू होने हैं तो ओलंपिक में उत्तर प्रदेश से 10 खिलाड़ी शामिल हो रहे हैं, तो ये उत्तर प्रदेश के लिए बड़ी सौगात है और बड़ी उत्तर प्रदेश के लिए है। तो साफ तौर पर है कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने शुरू से अपनी मंशा जताई थी कि हर क्षेत्र के लिए उत्तर प्रदेश में जगह है और जिस क्षेत्र में भी युवा जाना चाहते हैं उनके उत्साहवर्धन के लिए तमाम योजनाएं भी हैं और उनको आर्थिक रूप से मदद भी दी जा रही है। तो ऐसे में अगर 10 खिलाड़ी ओलंपिक के मंच पर जाते हैं तो उत्तर प्रदेश के लिए गर्व की बात होती है और इसी को लेकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने उनको शुभकामनाएं दी हैं और साफ तौर पर अन्य खिलाड़ियों के लिए भी एक मैसेज देने का काम किया है कि अगर उनकी प्रतिभा निकलकर अंतर्राष्ट्रीय मंच पर जाता है तो उत्तर प्रदेश सरकार हमेशा उनके साथ है।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.